नमस्कार, मेरा नाम है आस्था और आप देख रहे हैं The Lallantop का daily financial bulletin Kharcha Pani. आज Kharcha Pani में आपको बताएंगे कि अगले दो हफ्ते आपकी कमाई और बचत के लिए क्यों और कितने अहम हैं। अगर आपने Income Tax बचाने के लिए ज़रूरी निवेश और औपचारिकताएं या फॉर्मेलिटीज़ पूरी नहीं की हैं तो आपको कितनी चपत लग सकती है। बात Income Tax saving की जब आती है तो आम आदमी को section 80C के अलावा कुछ नहीं सूझता या दिखता। आज एक्सपर्ट की मदद से हम ये भी बताएंगे कि टैक्स बचाने के क्या-क्या और तरीके हो सकते हैं और बिना किसी सीए की मदद से आप खुद अपना टैक्स कैलकुलेशन कैसे कर सकते हैं। साथ ही उन गलतियों से बचने की सलाह भी देंगे जो आम टैक्स पेयर्स मार्च के आखिरी दिनों में कर बैठते हैं। लेकिन सबसे पहले आज की आर्थिक सुर्खियां। एक अप्रैल से डाकघरों की ज्यादातर saving स्कीमों में ब्याज का भुगतान कैश में नहीं होगा, यानी डाकघरों की monthly income scheme, senior citizen saving scheme या फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीमों के तहत मिलने वाला ब्याज जमाकर्ता के बैंक खाते या पोस्ट ऑफिस saving अकाउंट में ही ट्रांसफर होगा। तो अगर आपने किसी डाकघर में इन स्कीमों के तहत पैसा जमा कर रखा है तो 31 मार्च से पहले पोस्ट ऑफिस saving अकाउंट खुलवा लें या फिर अपने बैंक अकाउंट को उस स्कीम से लिंक करा लें। दूसरी सुर्खी भी आपकी जेब से ताल्लुक रखती है। आज जारी महंगाई दर के आंकड़े आम आदमी के साथ साथ सरकार की भी चिंता बढ़ाने वाले हैं। फरवरी महीने में थोक महंगाई दर तेरह दशमलव एक एक प्रतिशत दर्ज की गई, जो जनवरी में बारह दशमलव नौ छह प्रतिशत थी। ये लगातार ग्यारहवां महीना है जब थोक महंगाई दर डबल डिजिट्स में रही है। सरकार की ओर से कहा गया कि महंगाई दर में इजाफा मुख्य तौर पर क्रूड ऑयल, मिनरल्स और बेस मेटल्स की कीमतों में इजाफे के चलते हुआ है। महंगाई दर बढ़ने से आरबीआई पर ब्याज दरें बढ़ाने का दबाव होगा, जिसने पिछले कई बैठकों में पॉलिसी रेट में कोई बदलाव नहीं किया है। साथ ही 16 मार्च को अमेरिकी फेडरल रिजर्व की ओर से ब्याज दरों में की जाने वाली संभावित बढ़ोतरी के मद्देनजर भी बढ़ती महंगाई हमारे लिए एक चिंता हो सकती है। दिल्ली की एक अदालत ने नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की पूर्व सीईओ और एमडी चित्रा रामकृष्ण को आज 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। चित्रा रामकृष्ण को एनएसई को लोकेशन घोटाले में सीबीआई ने गिरफ्तार किया था। उन पर एनएसई में कई अनियमितताओं या इरेगुलरिटीज का आरोप था। चित्रा पिछले महीने सेबी की जांच रिपोर्ट आने के बाद से सुर्खियों में है। उन पर यह आरोप भी है कि अपने गलत कामों पर पर्दा डालने या आगे किसी भी जांच को गुमराह करने के लिए एक कथित हिमालय योगी के प्रभाव में होने की कहानी रची थी उन्होंने। Income Tax डिपार्टमेंट की ओर से पिछले साल शुरू किए गए ऑटोमेटेड एनफोर्समेंट सिस्टम इनसाइट ने आईटी एल्गोरिदम की मदद से देश भर में टैक्स पेयर्स को आयकर नोटिस भेजना शुरू कर दिया है। इसके तहत हाल के किसी भी वर्ष के Income Tax रिटर्न में मिली खामी पर सिस्टम लोगों को रैंडमली नोटिस भेज रहा है ताकि वे एक हफ्ते के भीतर टैक्स अनुपालन कर त्रुटियां दूर कर लें।
इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक फिलहाल टैक्स पेयर्स के कई तरह के ऑनलाइन डेटा को एनालाइज करते हुए ये सिस्टम हाई रिस्क कैटेगरी के असेसीज को ही नोटिस भेज रहा है, यानी जिनकी टैक्स चोरी बड़ी हो सकती है ऐसे लोगों को ऑटोमेटेड तरीके से पहले टैक्स मैसेज या कॉल के जरिए सूचना दी जा रही है। जवाब नहीं मिलने पर विभाग उनकी पुरानी फाइलें दोबारा खोलते हुए असेसमेंट की प्रक्रिया शुरू करेगा। अब आते हैं आज के बड़े मुद्दे पर। वित्त वर्ष 2021-22 के खत्म होने में महज दो हफ्ते बाकी हैं। आप नौकरी पेशा हो या सेल्फ एम्प्लॉयड, income tax बचाने की हर कसरत बस 31 मार्च तक कर लेनी है। चाहे अपनी कंपनी में निवेश डॉक्यूमेंट्स जमा कराने हो या फिर कोई नया निवेश कर लेना हो, इन आखिरी दिनों की हड़बड़ी में हम कई बार सही फैसले नहीं कर पाते। आज हमारे साथ हैं Tax Spanner.com के CEO Sudhir Kaushik, जिनसे हमने जानना चाहा कि वित्त वर्ष के आखिरी दिनों में एक आम टैक्स पेयर को क्या-क्या चीजें ध्यान में रखनी चाहिए और किन-किन गलतियों से बचना चाहिए।
अभी लोगों को लास्ट मिनट में थोड़ा सा जो टैक्स बचाने की कोशिश करते हैं और बहुत लोग करते हैं। तो इसमें पहले तो जो 31 मार्च की जो हमारी डेडलाइन है उस पर पहले कुछ काम जरूरी जो कर लेने चाहिए, पहले हम उसकी चर्चा कर लेते हैं। टैक्स टू डू लिस्ट जिसे हम कहें कि क्या-क्या जरूरी है। एक तो आधार को पैन से लिंक करने की लास्ट डेट है 31 मार्च, तो वो कोशिश करके, ज्यादा मुश्किल काम नहीं है, समय लगता नहीं है क्योंकि हमारा, पर हम फिर भी डेफर करते रहते हैं, तो इसके बाद शायद चार्जेस लग सकते हैं, तो इसको जरूर कर लें। दूसरा, अगर किसी ने घर नहीं खरीदा है अभी तक, फर्स्ट टाइम होम बायर है, तो एक home loan की एडिशनल डिडक्शन मिलती है 2 लाख के बाद। उसको लेने से क्या होगा कि आपको additional tax saving future years में मिलती रहेगी, तो उसको ना छोड़ें। और वो 31 मार्च से पहले घर खरीदना जरूरी नहीं है, home loan सैंक्शन हो जाए तो home loan सैंक्शन आजकल ऑनलाइन भी चीजें होती हैं, आप ब्रांच में जाके भी करा सकते हो। जब मुझे हर साल तीस चालीस हजार रुपए का एडिशनल टैक्स बेनिफिट मिल सकता है और मुझे घर खरीदना ही है, तो home loan सैंक्शन करा लें। तीसरा, अगर मैंने गलती से टैक्स रिजीम गलत ले लिया था पिछले साल और अभी मैंने चेंज करके देखा मुझे टैक्स saving हो रही है, यानी कि मेरा रिफंड आ सकता है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, रिवाइज रिटर्न भी 31 मार्च से पहले फाइल कर सकता हूँ। ये जो तीसरा है, इसमें कुछ लोगों को फायदा हो रहा है। एक्चुअली हम लोग क्योंकि रिटर्न फाइल करते हैं, हमने देखा है कि उनका टैक्स रिफंड बन रहा है और सरकार एक्सेप्ट कर रही है कि मैं अब भी उन्होंने ऑप्शन दिया है, तो ये जरूर चेक कर लें जिन लोगों ने टैक्स रिजिम, और खासतौर पे जो 10 लाख के आसपास के लोग हैं, 7 लाख के आसपास के लोग हैं, 15 लाख से ऊपर वालों को इसमें ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, उनकी टैक्स सेविंग्स की उम्मीद कम है क्योंकि न्यू रिजिम में टैक्स स्लैब्स कम है। जो तीसरा हमारे है एडवांस टैक्स की लोगों को आदत नहीं है, सरकार नोटिस भेज रही है या उनको रिमाइंडर्स भेज रही है कि भाई अगर आपने पिछले साल सेल्फ असेसमेंट टैक्स इतना ज्यादा जमा कराया था तो अभी एडवांस टैक्स जमा करा दो, तो उससे आपका भी फायदा है, सरकार का भी। कैसे फायदा है? आपको इंटरेस्ट जो देना पड़ेगा गवर्नमेंट को वो हायर रेट पे है और आपकी एफडी पे जो इंटरेस्ट है वो कम है। तो ऐसे करने से एडवांस टैक्स कंप्यूट करो और उसको 31 मार्च से पहले जमा करा दो। 15 मार्च तक करा सकते हो तो बहुत अच्छा है, नहीं तो 31 मार्च से पहले करा दो।
एक और है जहाँ अगर हम कहें कि मेरे को, मैंने रिटर्न ही फाइल नहीं की है, अगर अब मैं रिटर्न दो साल फाइल नहीं करता हूँ तो मुझे TDS डबल हो जाएगा। ये भी एक कानून पिछले साल आ चुका है। तो जिन लोगों ने अपनी रिटर्न फाइल नहीं की है उनके लिए भी ये लास्ट डेट है इकतीस मार्च की, जरूर कर दें, नहीं तो अननेसेसरी आपका TDS डबल कटेगा, पैसा आप ही का है, वो जाके सरकार के हाथ में होल्ड हो जाएगा, आपको लिक्विडिटी प्रॉब्लम आएगी, फिर उसके लिए रिटर्न तो फाइल करनी ही है। एक आपका मेडिकल का जो एक्सपेंस है, जैसे सीनियर सिटीजन का कोई अगर घर में है, उसको अप्रैल मई में अगर करना है, उसको थोड़ा प्रीपोन किसी तरह से कर सकते हो, तो वो मेडिकल एक्सपेंस भी आप एडिशनली क्लेम कर सकते हो एटीडी में, क्योंकि उसके लिए इंश्योरेंस नहीं होता, लेकिन वो सीनियर सिटीजन पेरेंट्स के लिए है। अगर आपने खुद का कोई हेल्थ चेकअप नहीं कराया तो प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप भी करा सकते हो। ये टू डू लिस्ट है जो आप एकदम से अभी कर सकते हो। अब जो लास्ट की जो टू डू लिस्ट है कि भाई मेरे को टैक्स saving भी नहीं करी मैंने, तो सर अगर वो भी नहीं की है तो वो तो जरूर कर लो इस साल की, जो लास्ट मिनट की हमें करने की आदत है, अच्छी है गलत है ज्यादा तो नहीं कहना चाहिए बार बार, लेकिन हम उसको डेफर करते हैं, प्रोकास्ट करते रहते हैं, उसको बचना चाहिए ज्यादा आगे करने के लिए, क्योंकि नुकसान हमारा ही होगा, हमारा मतलब जो लेट है उसका नुकसान है। अब कैसे होता है, गलतियां हो जाती हैं कुछ, मैंने लास्ट में कंप्यूट ही गलत कर देता हूं अपनी इनकम, क्योंकि जल्दबाजी में जब काम करेंगे तो सारी बातों का ध्यान नहीं रखेंगे। हो सकता है रेंटल इनकम भूल जाएं, हो सकता है डिविडेंड इनकम भूल जाएं, हो सकता है अपने कोई एक्सपेंसेस है, ट्यूशन फी क्लेम नहीं किया और 80C की वो कर ली हमने, डिडक्शन बढ़ा दी, इन्वेस्टमेंट और कर दी, उसके बजाय मैं शायद कोई NPS में कर लेता, या मैं मेडिकल में कुछ ऐसा करता, या मैं अपने जो salary है उसके अंदर कुछ ऑप्शन देखता, वो सब कुछ मैं अप्रैल मई में करूं अगर प्लान तो ज्यादा अच्छा है, और उसको रिव्यू करता रहूं बीच बीच में। जैसे मैं सितंबर में आया, मेरी इतनी इनकम हो गई है तो मैं कितना कर सकता हूं अभी और कितनी गुंजाइश, तो उसके फायदे क्या होंगे कि मेरे पास पैसा भी होगा, समय भी होगा करने के लिए, तो मेरी वेस्टेजेस कम होंगी। अभी क्या होगा, आप जल्दबाजी में गए, आपने एफडी में या किसी ऐसी जगह कर दिया जहां आपको करना नहीं था, आपके फाइनेंशियल गोल के साथ वो मीट नहीं करता था, टैक्स saving तो हो गई, लेकिन वो जो रिटर्न आई एक तो कम आई, दूसरा वो रिटर्न जब आई तो टैक्स लग गया। अरे भाई जब पोस्ट टैक्स रिटर्न देखना चाहिए ना, हम क्या देखते हैं, बस मुझे तो इतना पैसा करना है, टैक्स बचाना है। टैक्स तो सभी जगह बचेगा, आप ए बी सी डी कुछ भी इन्वेस्टमेंट करोगे, एल आई सी लो, आप एन एस सी लो, आप एफ डी लो, आप यूलिप लो, सब जगह टैक्स बच रहा है, वो 80C में ही आएंगे, ऐसे ही NPS. लेकिन मुझे मेरे फाइनेंशियल नीड क्या है, जरूरत क्या है, अगर मुझे पता है मुझे घर खरीदना है तो मैं उसकी आज क्यों नहीं डिसीजन ले सकता। थोड़ा सा इमोशंस को ही तो कंट्रोल करना है। फाइनेंशियल सिचुएशंस में इतना ज्यादा मुसीबत नहीं होती है, लोग बस इमोशनली डिसीजन लेते हैं, मेरे को अभी नहीं करना है। अरे भाई अभी नहीं करना है पर तेरा नुकसान हो रहा है।
तो वो समझना पड़ेगा, जैसे हम बीपी है ना, उसको इग्नोर करते हैं, ब्लड प्रेशर, क्योंकि वो हमें इमीडिएट नुकसान नहीं कर रहा। जैसे ना, एकदम से तो कुछ नुकसान नहीं करता बीपी, लेकिन जब वो बना रहता है बीपी बहुत समय तक और हम अपनी आदतें नहीं बदलते हैं खाने पीने की, एक्सरसाइज की या सोने जागने की, स्ट्रेस बनाए रखते हैं, तो एक दिन वो हार्ट अटैक या ब्रेन हेमरेज जैसी बीमारी में होता है। इसी तरह हमारी फाइनेंशियल जो बैड हैबिट्स हैं वो कहीं ना कहीं जाके हमें किसी ऐसी सिचुएशन में खड़ा कर देंगी कि मेडिकल भी नहीं कराया, टैक्स भी दिया, पैसा सरकार को देने से डायरेक्ट बेनिफिट है ही नहीं। आप बता दो कि आपको क्या बेनिफिट है, कुछ भी नहीं, लेकिन बचाने में मेहनत है, थोड़ी सी तो मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन आपका फाइनेंशियल जो फ्यूचर है फैमिली का वो बहुत ही अच्छे से चल सकता है। और सरकार ने जो लॉ बनाया हुआ है उसमें बहुत कुछ आपका घर, आपकी हेल्थ, आपकी फैमिली के लिए, जो एजुकेशन के लिए, सब जगह टैक्स बेनिफिट है। आप एजुकेशन के लिए loan लेते हो, घर के लिए loan, आप सिर्फ कोई ऐसी गैम्बलिंग वाली चीज करोगे तो वहां टैक्स saving नहीं है, लेकिन आपकी बेसिक नीड्स के लिए है, कंट्रोल करना है, समझना है आपको। तो ये जो गलतियां हैं इनसे बचना है कि भाई मेरी रेंटल इनकम है ही नहीं, अब मैं कब तक सारी जिंदगी दूसरी इनकम है ही नहीं, मेरे हाथ तो दो ही रहेंगे ना, लेकिन अगर मैं एक अच्छा सा घर खरीद लूं, उसकी जगह लोगों ने लैंड लेके रख दी, अब वो खाली लैंड से तो आपकी इनकम नहीं आ रही ना, आपका हाथ तंग आ जाएगा पैसा इस्तेमाल करने के लिए। तो रेंटल इनकम क्या करेंगे, थर्टी परसेंट उसमें टैक्स डिडक्शन भी मिलती है, उसमें बहुत फायदा है। और आपकी एसेट पे जो एप्रिसिएशन है उस पर तो कोई टैक्स लग नहीं रहा, जैसे एफडी पे तो हर साल इंटरेस्ट मिलेगा, उस पर टैक्स लगेगा। तो ऐसी रेंटल इनकम जैसी पैसिव इनकम भी करनी चाहिए, डिविडेंड जैसी पैसिव इनकम होनी चाहिए, जहां मैं मेहनत नहीं कर रहा, मेरा पैसा मेहनत कर रहा है। तो ऐसी गलतियां अब लास्ट मिनट पे तो ये सब प्लान नहीं कर सकते, तो ये गलतियां रह जाती हैं। इसी तरह से जब हमने कंप्यूट नहीं किया तो हमने क्या किया, एक और लिक्विडिटी कंप्रोमाइज कर दी। सपोज करो मैंने कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट ले ली यूलिप, अब भाई पांच साल के लिए तो मैं कुछ नहीं कर सकता उसका, इन्वेस्टमेंट कोई खराब नहीं है, कोई कोई चीज खराब नहीं होती, जीवन सुकन्या भी अच्छी है, हर चीज अच्छी है, किसकी जरूरत की है। या आपने एंडोमेंट प्लान ले लिया पचास साल का, पच्चीस साल का कोई, जबकि जरूरत नहीं थी आपकी, शायद आपको प्रोटेक्शन चाहिए थी, सिर्फ टर्म इंश्योरेंस लेना चाहिए था। तो क्या करना है वो कहीं किसी से बात करने के लिए लास्ट मिनट पे अच्छे वाले टैक्स एक्सपर्ट या एडवाइजर भी नहीं मिलेंगे, और फटाफट चेक काटो भैया नहीं तो मैं कल नहीं आऊंगा, तो हो गया काम। आपको जो सवाल होने थे, जो चीज समझनी थी जरूरत, वो नहीं मिलेगा समय। इस तरह की गलतियां, क्योंकि अपने पैसे को अपना तो समझो, वो दर्द तो आपको होना चाहिए, मेरा पैसा है ये, वो नहीं होता लोगों को। बस जाकर फटाफट से कॉफी पीनी है या कहीं मार्केट में घूमना है, उसके लिए समय नहीं है, तो फिर वो उसका पैसे कैसे बच सकता है।
अब मौजूदा वित्त वर्ष खत्म हो रहा है और नया आने वाला है। एक आम निवेशक को अपनी टैक्स प्लानिंग किस तरह से करनी चाहिए, जानते हैं एक्सपर्ट ने क्या कहा।
अगर हम प्लान वर्ड को ही मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा, प्लान को हम पहले सबसे पहले प्रोटेक्शन है, क्योंकि जो मेरी इनकम है, जो मेरी हेल्थ है, दो ही चीजें हैं।
उन दोनों को प्रोटेक्ट करना चाहिए। अगर टैक्स saving तो सभी जगह, मैं बार बार कहूँगा कि टैक्स saving आपको और जगह भी है, लेकिन आपको सबसे पहली जरूरत क्या है कि मेरी इनकम जिस जो मैं अपने घर वालों के लिए कमा रहा हूँ, दस लाख, बीस लाख, पांच लाख, जितना भी, वो तो कम से कम अगर मैं नहीं हूं तो उतना तो उनको मिल जाए कि हर साल वो खर्चा तो चलता रहे उनका, नहीं तो एकदम सड़क पटरी से गाड़ी उतर जाएगी। तो वो सिचुएशन हजार में से आए, लाख में से आए, किसी किसी की तो आती है। कोई एक्सीडेंट में चला जाता है, कोई आजकल कैंसर भी निकल आता है और जान के लाले पड़ जाते हैं। इसी तरह अपना हेल्थ है, बड़ा मेडिकल एक्सपेंस आ गया तो आपकी सारी सेविंग्स चली जाएंगी, जमीनें बिक जाती हैं लोगों की। तो ये प्रोटेक्शन को पी से मतलब है, पहले सबसे पहले टैक्स saving में हमें प्रोटेक्शन देखनी है अपनी इनकम की, अपनी हेल्थ की, जो पूरी फैमिली की, अपनी नहीं मतलब पूरी फैमिली की हेल्थ। मेरे को अपनी माताजी के लिए अगर दस बीस लाख कहीं से खर्च करने पड़ गए तो, तो मैं दो लाख का मेडिकल इंश्योरेंस लेके बैठा रहूंगा तो कैसे चलेगा? तो मुझे प्रोटेक्शन कंप्लीट करनी है, जाके हॉस्पिटल में देखना है भैया आजकल इलाज में कितना पैसा लग रहा है, मेरा आएगा कहाँ से, सरकारी से तो देगी नहीं, मुझे जाना प्राइवेट हॉस्पिटल में। तो पी से प्रोटेक्शन को सबसे नंबर वन पे रखें, वो 80C में और 80D में उससे टैक्स saving होती है, ठीक है। उसके बाद हमें देखना चाहिए एल से loan. loan को लेवरेजिंग ऑफ इनकम भी कहते हैं। कुछ loan अच्छे हैं, कुछ loan खराब हैं। जो टैक्स बचता है उनकी, उनको लेना चाहिए, जैसे कि home loan है, जैसे एजुकेशन loan है, या इलेक्ट्रिक व्हीकल पे जो loan मिल रहा है वो है। अगर मुझे कार खरीदनी तो मेरा घर, मेरे बच्चों की पढ़ाई और मेरी गाड़ी, तीनों चीजों में टैक्स का बेनिफिट है, लेकिन मुझे उसको लेना पड़ेगा। अब मैं ले लेता हूं पर्सनल loan, तो उस पर तो टैक्स बेनिफिट नहीं है। अब मैं ले लेता हूं दूसरी कार, तो मैं अपने इमोशंस को कंट्रोल करके और तभी टैक्स बचेगा ना। तो loan को ना लेना ठीक नहीं है। loan से हमारी एप्रिसिएशन होती है, डिसिप्लिन आता है। अगर मैं रेगुलर कंपलसरी saving कहाँ होगी, नहीं तो नहीं करते लोग, वो बस पैसा आया खर्च कर दिया। जबकि अगर मेरे को हर महीना पैसा आ रहा है और हर महीना ईएमआई जा रही है तो ज्यादा अच्छा है ना, मेरा पैसा ऑटोमेटिकली सेव हो रहा है। तो ड्रीम होम की चिंता ना करें, मैं तो कहूंगा उसको डेफर हो रहा है तो ड्रीम होम को बाद में सोचें, तब तक आप घर खरीद लें, क्योंकि बीस लाख का, तीस लाख का जो आपके बजट में आता है, जहां पे आपकी ईएमआई आपकी इनकम से बीस तीस परसेंट के अंदर अंदर रहनी चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ईएमआई को ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि इससे ज्यादा बचाना पैसा मुश्किल हो जाता है, लेकिन वो एसेट कंपलसरी इन्वेस्टमेंट के थ्रू बन जाती है। तो ये लेवरेजिंग ऑफ इनकम है। जब मेरी एज और इनकम या हेल्थ नहीं रहेगी तो मुझे पैसा नहीं देगा कोई, मुझे loan मिलेगा ही नहीं। तो loan जब मिल सकता है तब ले लेना चाहिए, लेकिन उसको लॉन्गर टर्म के लिए लोग क्या इंटरेस्ट से डरते हैं, जबकि ये कम है। अगर मुझे सात परसेंट पे बैंक से पैसा मिल रहा है और तीस परसेंट टैक्स बच रहा है तो पांच परसेंट से भी कम हुआ ब्याज।
तो ऐसे में उसको छोड़ने से मेरा नुकसान है ना, मैंने पैसा कैसे बढ़ाऊंगा मैं, जबकि वो घर 20 साल बाद डबल नहीं 10 गुना या 4 गुना या 6 गुना होता है। लोगों को आइडिया भी नहीं है। अगर आप 20 साल पहले अपने घर के आसपास कोई घर देखो, कितने पैसे का था वो, कितने रुपए का था वो, तो आपको पता लगेगा वो 5 गुना हो चुका है, 4 गुना। जबकि लोग बोलते रहते हैं बढ़ता नहीं है, बढ़ता नहीं। ये 5-6 साल है ना, किसी दिन एक जंप आएगा। गोल्ड 5-7 साल नहीं बढ़ा, अचानक से 2 साल में इतना बढ़ गया। हर एसेट क्लास का अपना बढ़ने घटने का टाइम है, लेकिन आपके पास तो होना ही चाहिए ना। आप 20 साल तक घर ही नहीं खरीदोगे, डाइवर्सिफिकेशन कैसे होगा? तो इसलिए ऐसे में प्लान का loan एक प्लान है, टैक्स saving प्लान भी है, वेल्थ बिल्डर भी है, लेकिन ज्यादा नहीं करना है, हर चीज को तोल के करना है, नाप के। तीसरे नंबर पे आता है हमारे एक्सपेंसेस। जैसे मैं जितने भी खर्चे कर रहे हैं, तो अगर आप ये कहें कि भाई मैं एक्सपेंसेस को देखूंगा भी नहीं कि मेरा टैक्स बच रहा है नहीं बच रहा है, जैसे मैं घूमने जा रहा हूं तो मैं एलटीए जो क्लेम कर सकता हूं अपनी कंपनी में, शुरू में डिक्लेयर करना पड़ता है। तो जैसे हमने कहा कि प्लान में पी से आपको प्रोटेक्शन है, जिसमें इंश्योरेंस कहा, फिर हमने कहा कि loan, एल से लेवरेजिंग या loan जिसे कहें, और उससे लिक्विडिटी भी बनी रहती है। वरना हमने कोई लॉन्ग टर्म एसेट अपने पैसे से ले लिया और फिर शॉर्ट टर्म नीड्स को परेशान हो जाते हैं, तो उसकी जगह लॉन्ग टर्म loan है, एसेट खरीद रहे हैं तो डरना नहीं चाहिए, मेरी राय तो यही है। जो तीसरे नंबर पे आता है वो एक्सपेंसेस हैं। हम कुछ ना कुछ खर्चा कर रहे हैं, चाहे अपने घर वालों के लिए कर रहे हैं और उनके घर में रहते हैं, तो ऐसे में उनको रेंट दे सकते हो आप, ये बिल्कुल अलाउड है income tax लॉ में। कोई आप अपने पेरेंट्स को रेंट दे सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे आ, उसको नहीं करते हैं, जबकि वो अपने पेरेंट्स के घर में रहते हैं और खर्चा भी करते हैं घर का कुछ ना कुछ, तो उसको एज ए रेंट पे कर दोगे तो आपको एचआरए मिल जाएगा। इसी तरह अपने परिवार के साथ घूमने जाते हो, उसकी टिकट अगर अपनी कंपनी को दोगे तो आपको एलटीए का बेनिफिट मिल जाएगा। लेकिन एलटीए को चुनना होता है जब हम अपना ईयर शुरू होता है, उसमें डिक्लेरेशन में उसको जरूर चुन लें कि भाई मुझे एलटीए शायद मैं जाऊंगा घूमने के लिए। इसी तरह से हमारे पास जो दूसरे एक्सपेंसेस हैं, जैसे कि मैं बच्चों की ट्यूशन फी पे कर रहा हूँ, वो पढ़ रहे हैं बच्चे, तो वो मेरा 80C में प्लान कर लूं मैं, और कुछ ज्यादा इधर उधर करने की जरूरत नहीं है। हो सके तो पीएफ में भी कम से कम रखूं, क्योंकि पैसा हाथ में होना चाहिए, बस वो 80C में ओवर इन्वेस्टमेंट ना हो जाए। अगर मैंने घर खरीदने का कोई प्लान कर रखा है, वो भी मेरा एक एक्सपेंसेस है, जैसे हम ईएमआई कहते हैं, उसका प्रिंसिपल भी जो है वो हमारे 80C में आता है। तो ऐसे एक्सपेंसेस को अपने फाइनेंशियल गोल्स को उसमें अलाइन कर देना चाहिए अपनी टैक्स प्लानिंग में। तो ये जो ए से मेरा मतलब है पी एल ए, ए मतलब अलाइन your expenses या इन्वेस्टमेंट। अगर मैं कहूं कि नो मिस्टेक इन इन्वेस्टमेंट, वो कैसे होगा? जब मेरी इन्वेस्टमेंट मैच करेगी, एन से नो मिस्टेक इन इन्वेस्टमेंट। आपको कुछ भी गलती नहीं करनी इन्वेस्टमेंट में, सिर्फ टैक्स saving नहीं देखना है। टैक्स saving तो पार्ट है फाइनेंशियल प्लानिंग का, खाली टैक्स saving का कोई औचित्य नहीं है, कोई रैशनल नहीं है, क्योंकि मुझे सिर्फ दस हजार बच गया, मुझे बीस हजार बच गया, वो अच्छा है कि आपको कुछ saving कर ली, लेकिन वो अगर आपके फाइनेंशियल गोल से मैच नहीं कर रहा तो आपने बीमारी को बस भगाया है, थोड़ी दिन के लिए, वो फिर आ जाएगी। वो कैश की जो प्रॉब्लम है, जो आपकी लाइफ में पैसे से जो सुख है वो नहीं मिल पाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपने गलत इन्वेस्टमेंट कर दी। तो अपनी जो भी टैक्स Saving इन्वेस्टमेंट कर रहे हो वो अपनी फाइनेंशियल गोल्स के साथ मैच करो, नो मिस्टेक। सो प्लान का यहाँ तक आपको फॉलो करना है। बड़ा आसान तरीके से बताया है, इनकम को, एक्सपेंसेस को और अपनी इन्वेस्टमेंट को, तीनों चीजों को देखना है कि क्या इससे मेरी टैक्स Saving हो सकती है, इसका कोई और ऑप्शन है। और आपको खुद नहीं समझ में आ रहा तो टैक्स एक्सपर्ट्स की राय ले सकते हो। हमारे टैक्स ऑप्टिमाइजर जैसा हमने एक टूल बनाया salary लोगों के लिए, ऐसे लोगों खुद जाकर के भी उसको यूज कर सकते हैं।
कई बार साल के आखिर तक लोगों के पास लिक्विडिटी क्रंच होता है, यानी निवेश के लिए पैसा नहीं होता। ऐसे में टैक्स Saving के लिए कई लोग loan लेने का विकल्प भी चुनते हैं। टैक्स बचाने के लिए loan लेना कहाँ तक ठीक है, आइए जानते हैं एक्सपर्ट का क्या कहना है।
जनरली तो ऐसा सिचुएशन नहीं होनी चाहिए कि हमें loan लेकर के टैक्स Saving करनी पड़े, क्योंकि हमारी इनकम में से ही saving हो, ये ही ऑब्जेक्टिव होता है। लेकिन टैक्स देने से तो कोई डायरेक्ट बेनिफिट नहीं है, इसलिए टैक्स तो बचाने के लिए बहुत सारे प्रयास करने चाहिए कि बच जाए, क्योंकि उसके बदले में कोई डायरेक्ट बेनिफिट नहीं है। तो मैं क्या करूं, मैं अपने पेरेंट्स से पैसा ले सकता हूं, कोई उनको दो महीने, तीन महीने में, चार महीने में जब भी लिक्विडिटी आएगी वापस कर सकता हूं। मैं अपने किसी दोस्त से ले सकता हूं, मैं अपनी किसी एसेट के अगेंस्ट ले सकता हूं। लेकिन पर्सनल loan लेने से फायदा कम होगा, क्योंकि वो बहुत महंगे होते हैं और फिर वो कई बार ना लोग तीन साल के लिए लिया तो तीन साल के लिए बैठ जाते हैं, उसको इंटरेस्ट पे करते रहते हैं। तो ऐसी चीज या क्रेडिट कार्ड को गलत यूज ना करें, वो उनको अवॉइड करें। लेकिन थोड़ा बहुत कभी पैसा लेकर के, सपोज करो मेरे को पचास हजार की NPS की ऑप्शन में जाना है, मेरा 80C फुल है, तो मैं पचास हजार का अपना गोल्ड के अगेंस्ट loan ले सकता हूँ। और मैंने तीन महीने बाद मेरे पास पैसा आना है, चाहे प्रमोशन होनी है या मैंने किसी को दिया हुआ था, तो मुझे अगर मैंने इंटरेस्ट दे भी दिया उस पर एक परसेंट महीने का तो तीन परसेंट गया, जबकि मेरी टैक्स Saving थर्टी परसेंट हुई। तो पंद्रह हजार अगर मुझे बच रहे हैं और मैंने दो हजार तीन हजार दे भी दिया, तो ये तो सीधा सीधा इवेलुएट करना चाहिए कि मेरे पास ऑप्शन है। सपोज करो मेरे पास शेयर्स हैं, अब शेयर्स के अगेंस्ट मुझे एक मिनट में loan भी मिल जाएगा और मैं इन्वेस्ट करके ई एल एस एस में इन्वेस्ट भी कर सकता हूँ, तो मुझे दिक्कत क्या है, कर लेना चाहिए। मेरे ख्याल से जिन केसेस में कॉस्ट ऑफ loan कम है और टैक्स Saving ज्यादा है, वहां पर तो सीधा सीधा है, भाई पैसे की बात हो रही है, पैसा बच रहा है तो बच रहा है। तो इसको ऐसे इवेल्युएट करके करना चाहिए। किसी भी चीज को जल्दबाजी में करना, बिना देखे करना, सबको एक जैसी राय देना, ऐसा मुश्किल है। सबके लिए सिचुएशन अलग होती है, पर ना करना और देखना भी नहीं है, बस जाने दो टैक्स जा रहा है, तो भाई वो तो आपकी गाढ़े पसीने की कमाई है, वो तो अच्छी बात नहीं है।
टैक्स Saving के लिए आम आदमी को एकमात्र रास्ता section 80C दिखाई देता है। इसके तहत हम डेढ़ लाख रुपए तक निवेश या खर्च कर डिडक्शन हासिल करते हैं। section 80C के बाद कौन-कौन से विकल्प हैं जहां हम टैक्स बचा सकते हैं, आइए जानते हैं।
इसमें जो टैक्स बचाने के लिए सिर्फ 80C तो एक ऑप्शन है और 80C में इन्वेस्टमेंट की शायद 20 ऑप्शन है, उसमें यूलिप है, उसमें बच्चों की एजुकेशन है, तो लोग देखते नहीं है उसको पूरी तरह से क्योंकि समय नहीं है और उनका इंटरेस्ट भी शायद कम है। वो सीधा सीधा सा कुछ जो सामने आसान तरीका होता है, कोई इंश्योरेंस एजेंट या कोई ELSS का जो ऑनलाइन मिल गया, जल्दी से करना चाहते हैं। लेकिन अगर वो समझ के करें तो home loan अच्छी, मैंने बताया 2 लाख एक या 1.5 लाख एक डिडक्शन मिल रही है, ये सभी को मिल रही है। इसी तरह से आपको NPS की अगर एम्प्लॉयर दे रहा है तो वहां पर आप अपनी salary स्ट्रक्चरिंग में अगर आपने उसको अपना लिया है तो अब लोगों को क्या नहीं जी मैं 60 ईयर तक पैसा ब्लॉक हो जाएगा, मेरे को घर खरीदूंगा तो मेरा लिक्विडिटी चली जाएगी। ऐसी चीजों के लिए आपको जो परेशानी है, मान लो आपको पेन हो रहा है तो आप डॉक्टर के पास जाते हो ना, इन सवालों का जवाब आप एक्सपर्ट से बात करके अपनी प्रॉब्लम को सुलझाओ, ना कि टैक्स जा रहा है तो जाता रहे। ऐसा नहीं होता कि नहीं बच सकता, वो कुछ आपको आसान तरीके बताएगा, कुछ नियम बताएगा, थोड़ा सा तो कहीं बंधना पड़ता है हमको, ऐसा नहीं आप जो चाहोगे करते रहोगे, बिल्कुल फिर तो फायदा नहीं होगा। तो वो कुछ आपको रिस्ट्रिक्शंस दे देगा, कुछ उसको सॉल्यूशंस भी देगा। तो आपको इसी तरह से NPS के अलावा मेडिकल इंश्योरेंस जो है वो लोगों का शायद हमारी राय में तो वो जितना भी होना चाहिए 25,000 की अगर लिमिट है और जो बुजुर्ग के लिए जो 50,000 है वो लोगों ने पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं की हुई है। home loan की भी 70-80% लोगों ने नहीं यूज की हुई है। तो इसी तरह से हमारे पास जो इलेक्ट्रिक व्हीकल का ऑप्शन आ चुका है, लोग फिर भी दूसरी कार खरीद रहे हैं, उन कार पर सैलरीड को तो कोई टैक्स बेनिफिट नहीं है। हाँ, जो अपना काम करते हैं, अपना बिजनेस करते हैं या फ्रीलांसर्स हैं, वो ऐसा उस कार का जो इलेक्ट्रिक नहीं है उसका बेनिफिट भी उनको एज ए डेप्रिसिएशन या बिजनेस एक्सपेंस में ले सकते हैं। अब इसके अलावा जो एक ऑप्शन बच जाती है कि मेरे पास कुछ जैसे इनकम ऐसी हो जिन पे टैक्स लगता ही ना हो, 1 लाख तक की मेरे पास कैपिटल गेन की इनकम है जो कि मैं म्यूचुअल फंड्स में या इक्विटी में कर सकता हूँ। तो ऐसे मेरे घर में अगर 4 लोग हैं तो मैं 4 लाख तक की इनकम कर सकता हूँ, तो मुझे टैक्स फ्री इनकम्स भी देखनी चाहिए। इसी तरह से मेरे पास एप्रिसिएशन ऑन प्रॉपर्टी है जहां पे कोई टैक्स नहीं लग रहा लेकिन एफडी पे लग रहा है, तो क्या रेंटल इनकम है उस पर भी कम लगता है। तो जिन चीजों पे हमारा जो टैक्स कम लग सकता है उन चीजों को हमें इनकलकेट करना चाहिए। जैसे हम अच्छी हेल्थ के लिए क्या करते हैं कि भाई जिसमें कैलोरीज कम होंगी, प्रोटीन ज्यादा होगा, तो ऐसी ही जिसमें टैक्स कम होगा और रिटर्न भी डिसेंट होंगी। अब आप उसकी रिटर्न्स को एकदम या तो एक ही दिन में 40% चाहिए या फिर 4% पे आपने saving अकाउंट में पैसा छोड़ा हुआ है 25 लाख 50 लाख, तो वो गलत तो गलत ही है, उसको आपको डिसिप्लिन में तो रहना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से इन ऑप्शंस के अलावा ज्यादा जरूरत नहीं है और इसमें ही बहुत कुछ पॉसिबल है।
आमतौर पर हर साल के शुरू में हम टैक्स saving के बारे में सोचने लगते हैं, इसका गुणा भाग भी करते हैं, लेकिन टैक्स कैलकुलेशन या टैक्स कंप्यूटेशन का सही तरीका क्या है? क्या आप भी खुद अपनी टैक्स liability कैलकुलेट कर सकते हैं? देखिए एक्सपर्ट ने क्या सुझाया।
इसमें टैक्स कंप्यूटेशन में सबसे पहले हमें इनकम किस किस हेड में आती है, वो 5 हेड हैं जिसे हम कहेंगे salary. तो पहले हम salary की इनकम को सारी देखेंगे कि जो TDS है वो अगर कहीं कम डिडक्ट हो रहा है तो वो उसमें salary को इनकम को ऐड करना है। दूसरे नंबर पे हम देखेंगे हाउस प्रॉपर्टी, क्या मेरी कोई रेंटल इनकम है या मेरा कोई home loan इंटरेस्ट है, वो होगा। तीसरे नंबर पे हमारे पास आ जाएगा जो बिजनेस इनकम है, अगर मैंने कोई थोड़ा बहुत कुछ अपना अलग से बिजनेस भी किया हुआ है या मुझे कुछ इस तरह की पुरानी इनकम आ रही है। चौथा है कि मैंने कोई एसेट बेचा है और उस पर मुझे कैपिटल गेन हो रहा है, तो मुझे वो भी प्लान करना पड़ेगा। क्या मेरे कोई पिछले सालों में लॉसेस थे जो मुझे कैरी फॉरवर्ड कर रहा था और वो इस साल एडजस्ट हो सकते हैं। फिर आएगा पाँचवें नंबर पे अदर इनकम। तो ये पाँच हेड में मेरी इनकम पहले मुझे जोड़नी है, कितनी है टोटल। सपोज करो मेरी दस लाख की salary है, मेरे पास बिजनेस इनकम भी है थोड़ी बहुत जो भी है, या हाउस प्रॉपर्टी की रेंटल इनकम है मेरे पास। इन सब इनकम को जोड़ने के बाद, जबकि उसके अंदर से जो स्टैंडर्ड डिडक्शन है salary में से वो माइनस हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर 80C वगैरह भी माइनस नहीं किया हमने, हमने salary में से जो डिडक्शन मिलती थी वो माइनस करी है। हमें अगर कोई हमारे एम्प्लॉयर ने जो TDS काटा था वो हम क्लेम करेंगे, तो salary इनकम को अलग से कंप्यूट करेंगे, फिर ऐसे ही हाउस प्रॉपर्टी की इनकम को अलग से कंप्यूट करेंगे, उसी तरह से बिजनेस इनकम को अलग से, हाउस प्रॉपर्टी की कैसे करेंगे, इंटरेस्ट माइनस करेंगे रेंटल इनकम में से, रेंटल इनकम है ही नहीं तो सिर्फ इंटरेस्ट क्लेम करेंगे। फिर हम बिजनेस इनकम में से बिजनेस एक्सपेंसेस निकाल देंगे और प्रॉफिट को टैक्सेबल प्रॉफिट की तरफ ले जाएँगे। ऐसे ही हम फिर कैपिटल गेन अगर जितना भी हमारा आपस में एडजस्ट हो सकता था वो कर दिया, पुराने सालों का, नए साल का, इस साल का। और जब ये एडजस्ट करने के बाद अदर इंटरेस्ट जो हमारा बैंक का इंटरेस्ट है या कोई और इनकम है, हमने किसी से पैसा लिया है, उस कब को आप जोड़ देंगे। इसके बाद इसमें से हम घटाएँगे अपनी जो डिडक्शंस हैं जो हमने 80C में या 80D में किए हैं, वो कहते हैं चैप्टर सिक्स ए की। जब ये कम हो जाएगी, इसके बाद जो इनकम आएगी वो कहलाएगी टैक्सेबल इनकम। उस इनकम पे फिर हमारे जो स्लैब्स हैं पाँच परसेंट, दस परसेंट, जो भी हमारे अपनी जिस इनकम स्लैब में हम आते हैं, अगर हमने न्यू रिजीम लिया है तो लोअर स्लैब्स में आएँगे, अगर हमने ओल्ड रिजीम में चल रहे हैं तो हमारे पास जो हायर स्लैब्स हैं वो आएँगे। वो टैक्स कंप्यूटेशन करने के बाद आपका जो टैक्स पेबल होगा उसमें से आपको TDS जहां जहां पर आपका डिडक्ट हुआ, डिविडेंड इनकम पे हुआ या आपके salary पे हुआ, वो माइनस कर देंगे। जब ये TDS भी माइनस हो गया, फिर भी अगर कुछ टैक्स liability बनती है तो वो हमें इकतीस मार्च से पहले जमा करा के इस तरह से हमारी टैक्स कंप्यूटेशन कंप्लीट हो जाती है।
और चलते चलते मार्केट अपडेट्स। आज लगातार पाँचवें दिन शेयर बाजारों में तेजी का माहौल रहा। बीएसई सेंसेक्स 935 पॉइंट्स ऊपर छप्पन हजार चार सौ छियासी और एनएसई निफ्टी 240 पॉइंट ऊपर 16,871 पर बंद हुए। मार्केट की ये तेजी ऐसे समय में देखी जा रही है जब रूस यूक्रेन तनाव के बीच 16 मार्च को अमेरिकी फेडरल रिजर्व की ब्याज दरों पर बैठक होने जा रही है। साथ ही आज थोक महँगाई दर के आंकड़े भी जारी हुए जिनमें बढ़ोतरी हुई है। जानकारों का कहना है कि मार्केट अधिकांश बुरी खबरें सेट ऑफ कर चुका है और कोई भी पॉजिटिव संकेत उसे नई तेजी दे रहा है।
आज आईटी और बैंकिंग शेयरों में सबसे ज़्यादा उछाल दर्ज हुई। पेटीएम पेमेंट्स बैंक पर आरबीआई की बंदिशों के बाद पेटीएम का शेयर आज करीब तेरह प्रतिशत तक टूट गया। पिछले साल लिस्ट हुआ ये स्टॉक अपने आईपीओ मूल्य से करीब दो तिहाई गिर चुका है। कई ब्रोकरेज हाउसेस की ओर से इसकी अब भी डाउनग्रेडिंग की जा रही है। तो ये था आज का Kharcha Pani. आपके लिए बुलेटिन लिखा था हमारे साथी प्रमोद ने। अगले एपिसोड तक अपना ख्याल रखें। नमस्कार।